param pujya gurudev जी, मुद मंगलमय संत समाज, धर्म प्रेमी बंधुओं, साहेब जी की आज्ञा है, आज्ञा पालनार्थ आप लोगों के समक्ष एक भजन प्रस्तुत है। <clears throat> गुरु से, गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा। गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा। जब पार उतरना चाहिए तब केवट से मिल रहिए हो। जब पार उतरना चाहिए तब केवट से मिल रहिए। जब उतर जाए भव पारा हो, जब उतर जाए भव पारा, तब छूटे यह संसारा। गुरु से, गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा। गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा। जब दर्शन को दिल चाहिए तब दर्पण माजत रहिए। जब दर्शन को दिल चाहिए तब दर्पण माजत रहिए। जब दर्पण लागी काई हो, जब दर्पण लागी काई, तब दर्श कहाँ से पाई। गुरु से, गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा। गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा।
जब गढ़ पर बजी बधाई तब देख तमाशे जाई हो। जब गढ़ पर बजी बधाई तब देख तमाशे जाई। जब गढ़ बिच होत सकेला हो, जब गढ़ बिच होत सकेला तब हंसा चलत अकेला। गुरु से, गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा। गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा। कहें KABIR देख मन करनी, वाके अंतर बीच कतरनी। कहें KABIR देख मन करनी, वाके अंतर बीच कतरनी। कतरन की गांठ न छूटे हो, कतरन की गांठ न छूटे, तब पकड़ी पकड़ी यम लूटे। गुरु से, गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा। गुरु से कर ले मेल गंवारा, क्या सोचत बारंबारा। बोलिए सदगुरु KABIR साहेब की जय।
जय।
अरे
अभी आज के इस कार्यक्रम के प्रारंभ में बहुत ही सुंदर सदगुरु KABIR साहब के पद पर भजन श्रवण कर रहे थे। अब निवेदन है आप कुछ देर विचार भी रखें, आप बहुत अच्छे विचार रखते हैं।
इसी क्रम में श्री साहेब जी का निवेदन है, आदेशानुसार कुछ निवेदन। सदगुरु KABIR साहब का एक छोटा सा पद है जो कि हमारे जीवन के लिए बहुत ही मूल्यवान है।
अगर उस पद के अनुसार हम अपने जीवन को ढालें तो वो पद हमें ये निर्देशित करता है कि हमारा बंधन क्या है और उस बंधन से हम कैसे छूट सकते हैं। बस मनुष्य जीवन का यही एक उद्देश्य है और कुछ उद्देश्य नहीं है। जीवन तो चलेगा ही, जीवन तो सबका चलता है, लेकिन जो मन, जो हम मनुष्य जीवन का जो उद्देश्य है उसको हमें समझना है और समझ करके उससे निकलना है। समझना क्या है, बंधन क्या है और उस बंधन से हम कैसे निकलें, बस यही मूल काम है मनुष्य जीवन का। तो सदगुरु KABIR साहब इस पद में कहते हैं कि बंदे कर ले आप निवेरा, आप जियतलख आप ठौर कर मुए कहाँ घर तेरा। यह अवसर नहीं चेतहु प्राणी अंत कोई नहीं तेरा। कहीं KABIR सुनो हो संतों कठिन काल को घेरा। अब शुरू से अंत तक देख लीजिए जीवन की कितनी सारी बातें हैं, कितनी सामग्री है और कितना हमें सावधान किया गया है, कितना हमको जगाया गया है इस पद में। साहेब सीधे कहते हैं कि मनुष्य मत समझो अपने को, क्या समझो, बंदे समझो। साहेब कहते हैं कि बंदे कर ले आप निवेरा, शब्द पर ध्यान दीजिए। मनुष्य KABIR साहब का ये हमारे लिए ये उच्चारण है इस शब्द का, लेकिन कौन समझता है। साहेब कहते हैं बंदे कर ले आप निवेरा। साहेब बंदे क्यों कहते हैं भाई? बंदे कहा किसको जाता है? अगर हम ऊपर की आंख से देखें तो बंदे उसको कहा जाता है कि जिसके शरीर में कोई बंधन हो। ऊपर की आंख से, ऊपर की आंख से हम देखते देखते हैं तो जिसके पास बंधन हो वो बंदे है। जो बंधा हो, जो गुलाम हो, जो जकड़ा हो। तो हमें क्या दिखता है? गाय के गले में रस्सी है, बंधी है, इसलिए वो बंधन में है वो।
हाथी के पैर में लोहे के जंजीर है तो गुलाम है, वो बंधी है। कोई शेर है तो कोई बहुत बड़ा पिंजड़े में बंद है, लोहे के पिंजड़े में बंद है, तो वो बंधन में है, वो गुलाम हो गया। वो कोई तोता है किसी घर में पिंजड़े में पड़ा है तो पिंजड़ा ही उसके लिए बंधन है, वो उसमें बंधा है वो। तो ये तो हमें दिखता है, हमारी आंख से ये दिखता है। लेकिन KABIR साहब का निर्देश उधर नहीं है। KABIR साहब उनको कह के क्या करेंगे? वो तो न सुन सकते, न समझ सकते, न भाषा बूझ सकते, न उपदेश कर, कर सकते, न उनको दीक्षा दिया जा सकता, न कंठी पहनाया जा सकता है, कुछ नहीं, उससे कोई मतलब नहीं है। अब KABIR साहब का निर्देश हमारे तरफ है, वो हमको कहते हैं, लेकिन जब हम हमको कहते हैं तो हमें तो बड़ा बुरा लगता है। क्यों बुरा लगता है? क्योंकि हमारे शरीर में तो कोई बंधन दिखता नहीं है, तो KABIR साहब हमको बंदे कहते क्यों हैं? अगर हमारे गले में कोई रस्सी हो, ऊंट की तरह नाक में नकेल हो, किसी पिंजड़े में हम बंद हों, किसी रस्सी का बंधा है तो कैसे दिखेगा? अरे रस्सी गले में हो या शरीर के किसी अंग में कोई बंधन हो तो दिखे, तो वो दिखता नहीं है। साहेब कहते हैं बिनु रसरी गल सकलो बंधा, अब कैसा है? तासो बंधा अलेख। तासो मने वह, वह बंधन कैसा है? अलेख मने लेखने मने देखने में नहीं आता है। अलेख का मतलब कि जो लखाए न, जो दिखे न, अलेख है वो। तो उदाहरण देते हैं कि कैसे नहीं दिखता है भाई। तो आगे साहब कहते हैं दिन्हा दर्पण हस्त में चश्म बिना क्या देख। देखिए कितना सटीक उदाहरण है बढ़िया, कि दिन्हा दर्पण हस्त में चश्म बिना क्या देख। जैसे किसी अंधे व्यक्ति के हाथ में दर्पण दे दीजिए जिसमें हम लोग चेहरा देखते हैं, सब लोग देखते हैं, महिला हो पुरुष हो कोई भी हो, कहीं जाना हो तो बिना दर्पण में हम अपने चेहरे को देखे निकलते नहीं हैं कि कहीं दाग धब्बा तो नहीं है, कहीं बाल ठीक से सजा है कि नहीं सजा है, कपड़े हमारे सही हैं कि नहीं है, पूरा सिस्टम हम देखते हैं। तो साहब कहते हैं कि कि दिन्हा दर्पण हस्त में, अगर हाथ में हाथ में दर्पण दे दिया जाए किसको?
चश्म बिना दिया उस व्यक्ति को जिसके पास आंख नहीं है, जिसके पास कोई अंधा व्यक्ति हो, उस अंधे व्यक्ति के हाथ में दर्पण दे दीजिए और उस व्यक्ति से कहिए कि अपने चेहरे को देखो, तो क्या देख पाएगा? नहीं देख पाएगा। क्यों नहीं देख पाएगा? क्योंकि उसके पास देखने का साधन ही नहीं है, आंख नहीं है। जिस साधन से वो देखेगा, चेहरा भी है, दर्पण भी है, लेकिन देखने का साधन उसके पास नहीं है, कैसे देखेगा? ठीक उसी तरह से हमारे पास बंधन भी है, लेकिन वो बंधन दिखता नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे पास ज्ञान की आंख नहीं है। क्रोध है सबके पास, बंधन है, दिखता है, लंबा है कि चौड़ा है, मोटा है, पतला है, गोरा है, काला है, कहाँ दिखता है क्रोध? सबके पास क्रोध है, क्रोध भी करते हैं लेकिन दिखता नहीं है। काम है, क्रोध है, लोभ है, ईर्ष्या है, द्वेष है, वैमनस्यता है, ये यही सब तो बंधन है। लेकिन कहो कि भाई अपने लोभ को देखो, कोई देख पाएगा? इस आंख की बात नहीं है। जितने भी विकार हैं सब हमारे बंधन हैं और हमारे पास ही रहते हैं, कहीं दूर नहीं रहते हैं। ये नहीं कहीं से लाना है, नहीं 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 नहीं। अरे गाय को अगर रस्सी बांधनी है गले में तो, तो बाजार से खरीद के लाना पड़ेगा, लेकिन हमारे बंधन को खरीदने की जरूरत नहीं है, वो हमारे पास ही है, बिना पैसे का है वो। सपोज कीजिए जो बाहर का बंधन हम देखते हैं और जो भीतर का हमारे पास बंधन है, वो देखिए दोनों में कितना अंतर है। जो बाहर का बंधन है, गाय के गले में लगा है, अच्छा, गाय ने नहीं बन, बनाया है उसको, किसी दूसरे ने उस रस्सी को बनाया है, और गाय अपने गले में नहीं बांधी है, किसी दूसरे ने बांध दिया है, वो अपने से नहीं बंधी है वो। लेकिन जो भीतर का बंधन है, जो हमारा बंधन है, वो हमारा ही बनाया हुआ है और हम ही अपने आप को उस बंधन में बांधे हैं। अरे बाहर का बंधन तो कोई दूसरा खोल देगा, गाय के गले में रस्सी है तो दूसरा खोल देगा, गाय चली जाएगी, लेकिन आपका बंधन कोई दूसरा नहीं खोलेगा। क्यों? क्योंकि वो बंधन आपका बनाया हुआ है और स्वयं का बांधा हुआ है, दूसरा को नहीं कोई खोलेगा, वो अपने से ही खोलना पड़ेगा। वो ऐसा बंधन है, बाहर और भीतर के बंधन में इतना अंतर है। तो साहब कहते हैं इसी तरीके से हमारा जो भी विकार है सब कहाँ है? हमारे मन में है, कहीं नहीं है। मन में क्रोध है, मन में लोभ है, मन में द्वेष है, मन में ईर्ष्या है, मन में बेमनस्ता है, मन में बेईमानी है, मन में शैतानी है, सब कुछ है मन के अंदर।
अच्छा भी है, बुरा भी है। दया है तो मन में तो है, धर्म है तो मन में है। आप क्या रखते हैं इस टोकरी में, शरीर रूपी टोकरी में, ये हमारे ऊपर है। अब आगे साहब कहते हैं कि बंदे कर ले आप निवेरा, आप जियत लखो, मरने के बाद नहीं, आप जीते जी लखो। लखने का मतलब इसको समझो, इसको देखो कि हमारा बंधन क्या है। जब तक हम समझेंगे नहीं, जानेंगे नहीं, अपने बंधन को ठीक से समझेंगे नहीं, जब तक हम किसी चीज को समझते नहीं उस पर हम काम नहीं कर सकते, चाहे कुछ भी हो, उसकी पूरी की पूरी जानकारी होनी चाहिए। अगर हमें यहाँ से चौक जाना है, कोई गाड़ी दे दे हमको कि भाई इस गाड़ी से तुमको चौक जाना है, तो कैसे जाओगे? जब तक आपको पूरी तरीके से उस गाड़ी के बारे में चलाने की जानकारी नहीं होगी तब तक आप नहीं जा सकते। ऐसे ही कोई भी काम हो, हमें पूरी की पूरी जानकारी होनी है। उसी तरीके से हम अपने बंधन को समझें कि हमारा बंधन क्या है, तब हम उससे छूट सकते हैं। समझते ही नहीं है, पड़ा है, जीवन भर पड़ा रहता है, लेकिन इस पर कोई मतलब नहीं है, ऐसे ही जी रहे हैं। तो साहब कहते हैं आप जियत लख। साहब कहते हैं जियत जानो जियत बूझो जियत मुक्ति निवासा। जियत जानो, जियत जानो, जियत बूझो समझो, और जियत मुक्ति निवासा, तुम अपने जीते जी मुक्ति का निवास की पता लगाओ। लेकिन जो गुरु लोग हैं, जिनको जानकारी खुद बंधन में फंसे हैं, वो क्या कहते हैं? मुए मुक्ति कहे गुरु लोभी, मुए मुक्ति कहे गुरु लोभी झूठा ते विश्वासा। वो कहते हैं घबराओ मत, हम तुमको दीक्षा दे दिए हैं और तुम्हारे कान में मंत्र फूक दिए हैं, तुम मर जाओगे, तुम्हारी मुक्ति हो जाएगी। मुँह मुक्ति कहे गुरुलोभी झूठा दे विश्वासा। साहेब इस पर टिकते नहीं है, साहेब इस पर विश्वास मानते नहीं है। साहेब कहते हैं कि <clears throat> आप जियत लखो, जीते जी लखो, आप जियत लखो, आप ठौर कर अपने ठिकाना को आप समझो कि हमारा ठिकाना मरने के बाद हम कहाँ जाएंगे, हमारा क्या होगा। आप जियत लखो आप ठौर कर, साहब कहते हैं बंदे कर ले आप निवेरा, आप जियत लखो आप ठौर कर, मुँह कहाँ घर तेरा। मरने के बाद तुम्हारा घर कहाँ है? जीवन का कितना बड़ा काम है ये। यह अवसर नहीं चेता हूं प्राणी। अवसर क्या है? मनुष्य जीवन। क्या गाय घोड़ा बैल बनोगे तो चेतोगे?
हम चेतेंगे, इस भी चीज को समझेंगे। यही अवसर है, मनुष्य जीवन ही हमारा अवसर है, मनुष्य शरीर ही हमारा अवसर है। यह, यह अवसर नहीं चेतहूँ प्राणी, अंत कोई नहीं तेरा। अंत में क्या काम आएगा? शरीर भी काम नहीं आएगा, धन दौलत पद प्रतिष्ठा, जितने भी रिश्ते नाते बाल बच्चे सब, अंत कोई नहीं तेरा। ये अंत में कोई काम आने वाला नहीं है। तो बंदे कर ले आप निवेरा, आप जतलक आप ठौर कर, मुए कहाँ घर तेरा। यह अवसर नहीं चेतहूँ प्राणी, अंत कोई नहीं तेरा। कहाँ ही KABIR सुनो हो संतो। अंत में क्या होगा? कठिन काल को घेरा। अंत मुलाकात, सबसे मुलाकात हो, होगा ना मौत से, काल से, कि कोई बच जाएगा? कोई नहीं बचेगा। कहाँ ही KABIR सुनो हो संतों, कठिन काल को घेरा, ये अंतिम बात है। सबका शरीर छूटना है, सबको एक दिन कफन ओढ़ना है, सबको एक दिन श्मशान में जाकर के जलना है, एक मुट्ठी राख में सबको बदलना है। ये सत्य है, सत्य है ये। साहब कहते हैं कि कठिन काल को घेरा, अंत में सबको जाना ही है वहां। तो हम इस पद के अनुसार अपने जीवन को समझें और समझ करके इस, इसके अनुसार जिएं और अपने समझें हमारा बंधन क्या है, उस बंधन से हम कैसे छूटेंगे। इस पद में सारी सामग्री है। तो मैं कुछ देर आप लोगों के समक्ष निवेदन किया, इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरु KABIR साहेब की जय।
सेवा की जय। अभी हम संत श्री रत्नेंद्र साहब जी के बहुत ही उत्तम विचार श्रवण कर रहे थे। संत सम्राट सदगुरु KABIR साहेब का बहुत प्रसिद्ध पद, छोटा पद, बंदे कर ले आप निबेरा। सदगुरु KABIR साहेब इस पद के शुरू में ही हमें याद दिलाते हैं कि बंदे कर ले आप निबेरा। हम बंधे हैं, किसमें बंधे हैं? खुद अपने अपने बंधन को हम बारीकी से खोज करेंगे तो पता चलेगा कि हम किसमें बंधे हैं। सबके बंधन अलग-अलग है, कोई काम में, कोई क्रोध में, कोई लोभ में। तो सबको हमें देखना है और उसको त्याग करना है, छुटकारा करना है। सदगुरु KABIR साहेब का यही संदेश है। बहुत ही सुंदर विचार रहा। आगे मैं निवेदन करता हूँ संत श्री सुपास साहब जी से, आप आएँ और थोड़ी देर अपने कुछ विचार रखें।
बोलिए सदगुरु देव की जय, संत समाज की जय, भक्त समाज की जय। परम पूज्य गुरुदेव जी, अर्चनीय वंदनीय मुद मंगलमय संत समाज साहेब जी की आज्ञा हुई है, आज्ञा पालनार्थ कुछ देर कुछ कहने का प्रयास करता हूँ। सदगुरु KABIR साहेब की मौलिक रचना ग्रंथ बीजक, बीजक की साखी है। सकलो दुर्मत दूर करूँ, अच्छा जन्म बनाओ, काग गवन गत छाड़ के हंस गवन चलियाओ। सदगुरु KABIR साहब कहते हैं, सकलो दुर्मत दूर करो, सारी दुर्बुद्धि को दूर करके जीवन को अच्छा जियो। कौए की चंचल चाल एवं दशा को छोड़कर हंस की रहनी में चलकर स्वरूप स्थिति को प्राप्त करो। साहेब कहते हैं, सकलो दुर्मत दूर करो, अच्छा जन्म बनाओ। अच्छा जीवन बनाना क्या है? साहेब कहते हैं, सकलो दुर्मत दूर करो, अच्छा जन्म बनाओ। आज दुर्बुद्धि के ही कारण लोग भाई से भाई लड़ते हैं। दुर्बुद्धि के ही कारण पिता से पुत्र लड़ता है, पत्नी से पति लड़ता है और पत्नी से पति लड़ता है। गांव और राष्ट्र की लड़ाई दुर्बुद्धि के ही कारण होती है। आदमी के अंदर में यदि सद्बुद्धि आ जाए, दुर्गुण निकल जाए, तो जो ये सारी लड़ाइयाँ होती हैं ये सब समाप्त हो जाए। लेकिन आदमी के अंदर में दुर्बुद्धि भरी होती है, दुर्बुद्धि के ही कारण लोग एक दूसरे से लड़ते हैं। अच्छा जन्म बनाओ। अच्छा जन्म बनाना क्या है? कुछ भाषाओं का ज्ञान हो जाना, कुछ पढ़ लिख लेना, धन दौलत प्राप्त हो जाना, क्या यही अच्छा जीवन है? साहेब कहते हैं नहीं, ये अच्छा जीवन नहीं है। जीवन गुजर बसर के लिए कुछ धन होना आवश्यक है, धन की आवश्यकता है। लेकिन अच्छा जीवन क्या है? लोग दुर्बुद्धि के कारण ना खाने योग्य चीज को खाते हैं, ना पीने योग्य चीज को पीते हैं। लोग मांस मछली अंडा खाते हैं, शराब पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, जो नहीं करना चाहिए वो काम करते हैं। तो ये अच्छा जीवन कहाँ हुआ? आज दुर्बुद्धि के ही कारण हम लोग वासनाओं में बंधकर जन्म मरण के चक्कर में घूम रहे हैं। दुर्बुद्धि के कारण हमारा घोर पतन होता है। इसे एक उदाहरण के माध्यम से समझें। एक संत रैसा थे, उनका मूल मंत्र था, वह भिक्षाटन करते थे, तो यही उनका मंत्र था, गली गली रैसा गोहरावे, जो जैसा करे तैसा फल पावे, सांझे दे सकारे पावे, पूत भतार के आगे आवे। ऐसा ऐसा वे कहते थे।
तो एक दिन वह गलियों से अपने ये शब्द उच्चारण करते हुए निकल रहे थे। तो एक घर में एक माता रहती थी, वो संत रैसा से ईर्ष्या करती थी और ईर्ष्या के कारण वो संत रैसा को आवाज़ देती है कि हमारे यहाँ से भिक्षा ले जाइए। संत रैसा जाते हैं उनके द्वार पर, तो वो जल्दी जल्दी दो मोटी रोटी बना करके और चटनी पीस करके दे देती है और रोटी बनाती है, रोटी में जहर मिला देती है और संत रैसा को दे देती है। देखिए, उसके अंदर में दुर्बुद्धि व्याप्त गई, उसका मन, मन में गलत सोच पैदा हो गई। वो दो रोटी बना करके संत रैसा को देती है। संत रैसा अपने कुटिया पर आ जाते हैं और जो भिक्षा किए थे सूखी रोटी कह समझ करके कहे इसे कल खा लेंगे, और जो अन्न भोजन मिला था वो भोजन कर लेते हैं और विश्राम करते हैं। थोड़ी देर के बाद अचानक उनकी कुटिया में आवाज़ आती है। वह बाहर निकलते हैं तो देखते हैं दो सज्जन जो रोटी बनाकर दिया था उसका पति और बेटा शहर में रहता था। वह दोनों संत रैसा की कुटिया पर आते हैं और सोचते हैं कि आज देर हो गई है, बारिश हो रही है, अब घर जाना उचित नहीं है, यहीं पर संत रैसा की कुटिया में विश्राम करते हैं। ऐसा सोच करके वह संत रैसा के पास जाते हैं। संत रैसा ने उन्हें खाने के लिए वो जो सूखी रोटी मिली थी, एक एक रोटी दोनों को दे देते हैं और चटनी देते हैं। वह दोनों रोटी खा करके और सोने की जगह बता देते हैं, दोनों सो जाते हैं। सोते हैं तो ऐसा सो जाते हैं कि हमेशा के लिए सो जाते हैं। सुबह होता है, संत रैसा नित्य क्रिया से निपट करके देखते हैं अभी तक ये लोग उठे ही नहीं, देर हो गई फिर भी नहीं उठे। तो जाकर देखते हैं तो वे दोनों मरे पड़े हैं।
फिर लोग गांव से आते हैं, सुबह का समय लोग निकलते हैं, संत रैसा की कुटिया पर आते हैं तो वह खबर भेजवाते हैं और लोग उनके यहाँ जाकर संदेशा देते हैं कि तुम्हारे पति और बेटा शहर से आए हैं और संत रैसा की कुटिया में हैं, बहुत धन लेकर के आए हैं और ठेला लेकर के जाइए, सब सामान ले आइए। बड़ी उत्सुकता के साथ वो मतवा माता जी जाती हैं और देखती हैं तो उसका बेटा और पति मरा हुआ है, वो पछाड़ खा के गिर जाती हैं, विलाप करती हैं और जो सच्ची बात है वो संत रैसा से बताती हैं कि मैंने आपको जहर मिला करके रोटी दिया था, लेकिन इसका उल्टा हुआ कि आप ना खा करके मेरे पति और बेटा को खाने के लिए दिए। तो संत रैसा ने कहा कि जो जैसा करता है उसका फल उसको वैसे ही मिलता है। ये तो उनका मूल मंत्र था, जो जैसा करे तैसा फल पावे, सांझे दे सकारे पावे। तो तुमने जो जैसा किया उसका फल तुम्हें मिला। तो कहने का मतलब है कि उसकी दुर्बुद्धि, उसके अंदर में दुर्बुद्धि व्याप्त गई थी, उसका, उसके मन में गलत सोच पैदा हो गई, जिसके कारण उसे अपने पति और बेटा से हाथ धोना पड़ा। तो इस प्रकार से लोगों के अंदर में दुर्बुद्धि व्याप्त हो जाती है। तो साहब कहते हैं, सकलो दुर्मत दूर करो, अच्छा जन्म बनाओ, काग गवन गत छाड़ के हंस गवन चली आओ, हंस गवन चली आओ। काग गवन गत छाड़ के, कौवे को देखते हैं आप, वो कितना चंचल होता है, कितना चतुर चालाक होता है, मानो वो खजाना लिए घूमता हो, वो इधर उधर इतना देखता रहता है, इतना लोगों पर शंका करता है। एक बार कौवा को बेटा पैदा हुआ तो उस कौवे ने अपने बेटे से कहा, बेटा यदि कोई आदमी को झुकते हुए देखना जमीन पर कि कुछ उठा रहा है तो तुम उड़ जाना। तो कहा, पिताजी यदि वो पहले से ही जेब में पत्थर लिया हो तो, तो कहा तुम मेरे से भी होशियार हो। तो इस प्रकार से कौवा का बेटा कौवे से भी ज़्यादा होशियार होता है। तो इस प्रकार से कुछ चतुर चालाक लोग होते हैं जो अपने जीवन में बुराइयों की कमाई करते हैं, अपने जीवन में बुराई की कमाई करते हैं। हंस गवन चलियाओ। हंस मानसरोवर में रहता है, वो मोती चुगता है, ऐसी कुदंतियां हैं। मोती चुगता है नहीं चुगता है ये अलग बात है। और ये कहते हैं कि दूध और पानी मिला हो तो दूध को खा लेता है, दूध को पी लेता है और पानी को छोड़ देता है। हो सकता है चोंच के, हंस के चोंच में खटासपन होता हो, कुछ ऐसा तत्व उसके चोंच में होता हो, दूध में चोंच डालते ही दूध फट जाता हो, छेना बन जाता हो और दूध को खा लेता हो और पानी को छोड़ देता हो। इस प्रकार से उसका जो है हंस में ये कुदंतियाँ हैं कि वो नीर क्षीर का विवेक करता है। इसी प्रकार से जो संत जन होते हैं, जो विवेकी लोग होते हैं, वह नीर क्षीर का निर्णय करते हैं और अच्छे रास्तों पर चलते हैं, बुराइयों का त्याग करते हैं। तो मैं कह रहा था, सकलो दुर्मत दूर करो, अच्छा जन्म बनाओ, काग गवन गत छाड़ के हंस गवन चली आओ। तो इस साखी के आधार पर कुछ देर कुछ कहने का प्रयास किया। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
संत श्री सुपास साहेब जी के बहुत ही सुंदर विचार, बहुत ही सुंदर उदाहरण। वास्तव में अपना किया हुआ कर्म कहीं नहीं जाता है। सदगुरु KABIR साहब भी और कहते हैं, आपन कर्म न मेटो जाई, कर्म का लिखा मिटे धो कैसे, जो युग कोटि सुराई।
गोस्वामी जी भी कहते हैं, कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, जो जस करहि सो तस फल चाखा। सभी ग्रंथों में और सभी महापुरुषों को इस विचार पर एक स्वर से आवाज है और पूरी मानव जाति को इस पर ध्यान देना चाहिए और अपना कर्म सुंदर बनाना चाहिए। यह कर्म हमारा अच्छा रहेगा तभी हमें सुख और शांति मिलेगी। धन कमाना, पद कमाना ये ठीक है व्यवहार के लिए, ये भौतिक जीवन के लिए, लेकिन हमारे परमार्थिक जीवन के लिए, आंतरिक सुख और शांति के लिए ईमानदारी, सज्जनता ये जरूरी है। इसलिए सदगुरु KABIR साहब ने कहा कि सकलो दुर्मति दूर करो। वास्तव में हम सबको एक दो नहीं, जितनी भी दुर्बुद्धि आती है सबको दूर करके अच्छा जीवन बनाना चाहिए। तो आप लोगों के समक्ष अभी सुपास साहब जी के बड़ा ही मार्मिक विचार रहा और मैं निवेदन करता हूँ संत श्री देवेंद्र साहेब जी से, आप आएँ और अपने सुंदर विचारों से हम लोगों को लाभान्वित करने की कृपा करें।
पूजनीय संत समाज, धर्मानुरागी सज्जनों तथा देवियों, सद्गुण से जीवन की नैया पार नहीं होती है। सद्गुणों से जीवन की नैया पार नहीं होती है। इसका सिर्फ एक लाभ ये होता है कि जीवन में दुर्गुण नहीं होते हैं, बस। दुर्गुणों से आप मुक्त होते हैं, उसका लाभ ये है। बाकी कोई सद्गुणी हो जाए तो उससे बहुत काम नहीं बनता है जीवन का। इसको थोड़ा सा समझ लेना चाहिए। एक आदमी है, <clears throat> वह एक नौका से यात्रा कर रहा है और नौका पर बहुत बोझ है, तो उसकी बड़ी संभावना है कि अगर थोड़ा भी तूफान उठे तो उसकी नाव डूब जाएगी। लेकिन अगर नाव हल्की है तो उसके बचने की संभावनाएं बनी रहती हैं। तो जो दुर्गुण हैं वो हमारे जीवन को कहीं ना कहीं ले आकर के डुबो देते हैं। और यदि दुर्गुण नहीं है जीवन में तो जीवन हल्का रहता है, आप जो कुछ भी करना चाहें कर सकते हैं। लेकिन जो केंद्र है, केंद्र, थोड़ा सा मेरी बात को समझें, जो केंद्र है वो सद्गुण नहीं है, केंद्र है समझ। केंद्र है समझ। उस समझ से कुछ सद्गुण प्रकट होते हैं, एक नासमझी होती है उससे कुछ दुर्गुण प्रकट होते हैं, बस। समझ अगर सही है तो उससे कुछ, जैसे एक पौधा आप लगाते हैं और उस पौधे की जड़ मजबूत करते हैं तो उसमें से कुछ फूल, खुशबूदार फूल प्रकट होते हैं। और अगर कोई ऐसा पौधा लगाते हैं जिसमें कांटे हों तो उसको कपड़े फाड़ देंगे हमारे। तो जो सद्गुण और दुर्गुण हैं वो हमारे जीवन का केंद्र नहीं है। जो हमारे जीवन का केंद्र है वो हमारी समझ है। जैसे कोई अच्छा गीत गाता है तो गीत गाना कोई सद्गुण नहीं है, वह एक गुण है।
वो अच्छा आदमी हो भी सकता है और नहीं भी। लता मंगेशकर सन 50 से गा रही हैं, सन 50 से, उसके पहले से। अभी वो 90 बरस की हैं और उनको उनके गाने की वजह से भी जाना जाता है और उनके व्यक्तित्व की वजह से भी जाना जाता है। जो लोग फिल्मी दुनिया में होते हैं वो बड़े राग रंग वाले लोग होते हैं। उनका, उनके कपड़े, उनका व्यवहार, उनका हंसना बोलना सब कुछ। लता मंगेशकर 90 साल की हो गई हैं। पूरा जीवन उन्होंने आ, सूती की साड़ी, सूती और सा, सादी भी। वो चार बहनें हैं, लता, आशा, उषा, मीना, एक भाई हृदयनाथ। ये चारों के चारों एमपी महाराष्ट्र से हैं, मध्य प्रदेश से हैं ये लोग बेसिकली, इंदौर से। और ये चारों पांचों जितने हैं ये सब संगीत से जुड़े हुए लोग हैं। लेकिन जितनी ऊंचाइयां लता मंगेशकर ने हासिल की उतना किसी और ने नहीं। उनकी छोटी बहन है आशा भोसले, वो भी अच्छा गाती हैं, लेकिन उनका जीवन थोड़ा अलग रहा। लता आज भी इतनी विशेषता लिए हुए हैं कि लोग सम्मान करते हैं। गाना कोई बड़ी बात नहीं है। फिल्मों में एक गायक गा, गीत गाया करता था, अचानक वो उसके गाए हुए गीत मशहूर होने लगे। <clears throat> एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक। उसने खुद भी नहीं सोचा हुआ कि वो इतना बड़ा सिंगर बन जाएगा। उसकी पत्नी उस समय वो गर्भवती थी, उसको छोड़ दिया, एक दूसरी औरत से शादी किया। और प्रकृति का खेल देखिए कितना खूबसूरत होता है या कितना दर्दनाक होता है, दोनों ही चीज़ें हैं। गले का कैंसर हो गया उसको, बड़ी मुश्किल से बचा, लेकिन गाना छूट गया। गाता है लेकिन अब फिल्मों में नहीं गा पाता, क्योंकि उसके लिए तो गाना एकदम, गला एकदम फ्रेश होना चाहिए, फ्रेश गला नहीं है। तो गाना कोई सद्गुण नहीं है, वो एक गुण है। आदमी हो सकता है गलत भी हो, जो सद्गुण हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, दया है, क्षमा है, प्रकृति दयालु नहीं है, प्रकृति क्षमावान नहीं है, प्रकृति करुणावान नहीं है। हो सकता है कोई ऐसा साधु हो जो करुणा करने में, दया करने में उलझन मानता हो, न करता हो, लेकिन वो रहता हो अपनी समझ में, अपने विवेक में। तो जो सद्गुण हैं एक दिन वो भी जंजाल जैसे हो जाते हैं। आपने पुराणों में कहानियां पढ़ी होंगी नारद की। किसी स्त्री को नारद ने रोते हुए सुना तो दया करने के चक्कर में पहुंच गए। मत रो मत रो, क्यों रोती है? उसने कहा मैं लुट गई, मेरा पति चला गया, मेरे बच्चे चले गए। नारद ने कहा मत रो मत रो, मेरी कुटिया है वहां चल। और नारद अपनी कुटिया में ले गए और धीरे धीरे नारद उसके पति हो गए। ऐसी कितनी कहानियां आपने सुनी हैं, पढ़ी हैं। तो दया करना आप कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। आप अच्छे बोलने वाले हैं, आप अच्छे पढ़ाने वाले हैं, पढ़ाएं, नहीं भी पढ़ाएं कोई नुकसान नहीं है। कुछ संत हिमालयों में या पहाड़ों पे कहीं रहते हैं, वो नहीं सिखाते हैं, नहीं पढ़ाते हैं, नहीं बोलते हैं, अकेले जी लेते हैं। कुछ कच्चा पक्का एक बार बनाकर खा लिए, जो मोटा महीन मिला उसको ओढ़ लिए, पहन लिए, और बहुत लंबे समय तक जीते हैं, चुपचाप मौन होकर के जीते हैं। जो सद्गुण हैं वो समाज में खिलते हैं। जब आप अकेले होते हैं तो ना सद्गुण का मूल्य है ना गुण का मूल्य है। जब आप समाज में रहते हैं तो आपका व्यक्तित्व खिलता है। जब आप अकेले रहते हैं, कैसा गाना, कैसा बोलना, कैसा लिखना, किसको समझाना, किस पे कृपा करना, किसको क्षमा करना। तो ये जो सद्गुण भी हैं ये भी एक तरीके का एक दिन भार और बोझ जैसा हो जाता है। दुर्गुण तो बोझ है ही, वो तो ऐसे है जैसे कोई पत्थर अपने पैरों में बांध ले और चले, कैसे चल पाएगा? पत्थर उसे पीछे खींचेंगे, उसकी पूरी शक्ति को पीछे खींचेंगे, कितना चल पाएगा? दुर्गुण हमारे ऐसे ही हैं।
वो हमें पीछे की ओर खींचते हैं। लेकिन सद्गुण, अगर सद्गुण की टेव पड़ जाए तो वो भी एक तरीके का बोझ हो जाता है। जो सद्गुणों का जो मूल है, जैसे दुर्गुण है, उस दुर्गुण का मूल है दुर्बुद्धि, गलत समझ। और जो सद्गुण है, सद्गुण का जो मूल है वो है समझ, सही समझ। जो सबसे जो महत्वपूर्ण चीज है जीवन की वो है सही समझ। <clears throat> ये धर्म की जो व्यवस्था है हमारे देश में, ये बड़ी मुझे गजब की लगा करती है, बहुत अद्भुत लगा करती है। धर्म की व्यवस्था में जिन लोगों ने अपने आप को तपाया है, इसको थोड़ा सा सुनिएगा, ये कुछ ऐसी चीज है। <clears throat> जैसे KABIR साहब हैं, जैसे गोस्वामी तुलसीदास हैं, ये सबसे निकट के उदाहरण हैं हमारे। तुलसी ने कहीं नहीं लिखा कि मेरी माँ कौन है, मेरे पिता कौन है, मेरी जात क्या है, मैं कहाँ जन्मा, मेरी शिक्षा क्या है, मैंने क्या किया। तुलसी ने कहीं नहीं लिखा। और जीवन भर कुजात जैसे रहे, विचार उनके चाहे जैसे हों, लेकिन उन्होंने अपने आप को कहीं बढ़ावा नहीं दिया। KABIR ने बीजक में कितना कुछ कहा है दूसरों पर, अपने पर कुछ भी नहीं कहा। सिर्फ एक बात मिलती है, तू बामन मैं काशी का जुलाहा, <clears throat> बूझो मोरा ज्ञाना। मैं काशी का जुलाहा हूं, शान से कहते हैं, बाकी कुछ जानकारी नहीं है। जिन लोगों ने धर्म में प्रवेश किया उन लोगों ने बहुत साहस और हिम्मत से जीवन को जिया। अपने को कभी उनके मन में नहीं आया कि हम आगे बढ़ें, हम प्रदर्शित करें, लोग हमें जाने। <clears throat> कैसे लोग थे वो, इतने भरे भरे थे, इतने संतुष्ट थे कि उन्होंने परवाह ही नहीं की कि बाहर हमें कोई जाने, बाहर हमारा नाम फैले। ये धर्म की सुगंधी है और ये बहुत अद्भुत है।
मैं एक पुस्तक पढ़ रहा था, एक अंग्रेज लेखक है, पॉल जॉनसन नाम का है, उसने किताब लिखी है इंटेलेक्चुअल्स। इंटेलेक्चुअल्स मतलब होता है बौद्धिक। <clears throat> बहुत फेमस किताब है। उसने उसमें जो खास खास यूरोप के विचारक और चिंतक हुए हैं उनका जीवन उसने लिखा है थोड़े थोड़े में, 10-12 लोगों का। जैसे संसार के महापुरुष में आपने पढ़ा होगा मार्क्स का जीवन, कार्ल मार्क्स का जीवन, तो ऐसे ही 10-12 लोगों का उसने जीवन थोड़े थोड़े में लिखा है। और जानते हैं कैसे लिखा है? उनकी अच्छाइयों को गिनाया है, उनकी बुराइयों को भी गिनाया है। और उनकी उनकी बुराइयों को जब देखता हूँ, पढ़ता हूँ, तो मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में तो ऐसे आदमी को लोग किनारे कर देते। <clears throat> विदेशों में जिन लोगों को इतना नाम दिया जा रहा है, इतना मान दिया जा रहा है, इतना सम्मान दिया जा रहा है, अगर हमारे भारतवर्ष में होते तो कोई चर्चा भी नहीं करता उनकी। ऐब उनमें है, कमियां उनमें हैं, बुराइयां उनमें में है, अपने आप को आगे बढ़ाने की लालसा है। और उस लेखक ने सब कुछ उन्हें नंगा कर दिया, खोल दिया एकदम। पर मैं ये भी आश्चर्य करता हूँ कि इतनी कमियों और इतनी इतने ऐबों के बावजूद वो इतना ऊपर तक उठ पाए। जो हमारे ऐब होते हैं, जो हमारी कमियां होती हैं, वो हमें पीछे की ओर खींचती हैं। ईसा मसीह ने बाइबल में लिखा है, कहा है, जो चिड़िया आकाश को चूमना चाहे, आकाश की ऊंचाइयों को हासिल करना चाहे, वह अपने पैरों में धागा बांध करके कंकड़ न लटका ले। कोई पक्षी है और एक धागा से कोई कंकड़ बांध करके उसको उड़ा दो तो बहुत ऊंचा नहीं उठ पाएगा, वो नीचे ही रह जाएगा। ईसा ने कहा वैसे ही जो परमात्मा के रास्ते पर चलना चाहते हैं वह बहुत सी कमियों से अपने आप को मुक्त रखें।
भारतवर्ष में तो हमने उन लोगों को पूजा है, उन लोगों को अपना आध्यात्मिक गुरु माना है, जिन लोगों ने पहले अपने आप को अपनी कमियों से दुरुस्त किया है। उसके बाद फिर बातें हैं, बातें बाद में आती हैं। जिनका जीवन मजबूत है उनके जीवन से सद्गुण अपने आप प्रकट होते हैं। सद्गुणों के लिए आपको बाहर से कुछ प्रयास नहीं करना पड़ता है। अमुक क्षमावान है तो हम भी हो जाएं, दूसरा बहुत कोमल है हम भी हो जाएं, नहीं होते हैं किसी दूसरे। इसीलिए गुरु के पास जब शिष्य रहता है तो गुरु अपनी मौज में जीता है और चेला अपने क्लेश में जीता है। कारण जो गुरु के सद्गुण प्रकट हो रहे हैं वो उसकी अपनी समझ से प्रकट हो रहे हैं, और शिष्य में वैसी समझ है नहीं। वो सिर्फ फूल देखता है, सिर्फ फूल, देखो फूल खिले हम, तो क्या करता है, उधारी वाले कुछ फूल तोड़ करके अपने पास ले आता है और अपने चारों तरफ बिखेर लेता है। बात समझ रहे हैं? एक पेड़ में फूल खिले हुए हैं, दूसरे पेड़ में कोई फूल नहीं है। उसको लगा अरे मेरे पास कोई खुशबू नहीं, तो क्या करता है, बगल वाले पेड़ से संयोग से हवा के चलने से कुछ फूल इसके पास आ जाते हैं, तो इतराने लगता है, देखो देखो मेरे पास भी फूल है। ये उधारी के फूल हैं। गुरु के पास, अच्छे और सच्चे गुरु के पास जीवन भर रहा जा सकता है बिना एक भी सद्गुण लिए हुए, क्योंकि सद्गुण बाहर से नहीं लिए जा सकते हैं, वो भीतर से उमगते हैं। कभी ऐसी औरत को देखो जो माँ बनी हो, जिसका बच्चा उसकी गोद में हो और पति उसके साथ हो, और औरत भले गरीब हो, और देखो उसको दुनिया जहां की कोई परवाह नहीं है, अपने बच्चे को खिलाने में, उसको देखने में, उसको दुलारने में मस्त है, मगन है, और बगल में उसका पति है। भीतर से संतोष में जीती है, इसलिए उसमें मगनता है। हम हम बड़े लालची लोग हैं।
अगर मैं सही कहूं तो आदमी की जात जितनी लालची है, जितना नकल करने वाली है, शायद पशु इतने लालची नहीं होते, वो इतने नकलची नहीं होते। हम थोड़ी थोड़ी चीजें देखते हैं और उनको पाना चाहते हैं, और जो मूल चीज है जो भीतर होनी चाहिए वो सूखी है, रसहीन है। कोई पेड़ हो और वह रस से ओतप्रोत ना हो तो सूख जाएगा, उसमें कोई फूल और फल नहीं आएंगे। तो हम बहुत सद्गुणों को कहने में और सुनने में रस ना लें। सद्गुण जीवन की नैया पार नहीं करते हैं। वो हैं तो हमारा जीवन हल्का जरूर होता है, बस दुर्गुण नहीं है। सद्गुण होने का ये मतलब होता है। लेकिन जो खास चीज है वो है हमारी समझ। समझ सही है, हम अपने केंद्र से जुड़े हुए हैं तो अपने आप खुशबू आएगी। जंगल में मोर नाचा किसने देखा? कोई देखे न देखे, मोर तो जब बादल आएंगे, बदलियां छाएंगी तो नाचेगा ही नाचेगा। कोई अच्छा गाने वाला है, कोई भले ना सुने, वह गाएगा, मस्त होकर के गाएगा। तो बहुत सद्गुणों का इकट्ठा करना, सद्गुणों के बारे में कहना, वो इतना मूल्यवान नहीं है। मूल्यवान है वह समझ जिससे ये सद्गुण प्रकट होते हैं। और मैंने जो ये भी कहा कि गुरु के पास कोई रहे फिर भी वो वैसे ही रह सकता है, तो ये भी एकदम सच है, क्योंकि गुरु से कुछ भी मिलेगा नहीं, जो भी मिलना है भीतर से ही निकलना है। ये हम पे है कि हम भिखारी बनते हैं या हम बादशाह बनते हैं। और जब तक हम ये समझते रहेंगे कि बाहर के लोग मिल जाएंगे तब हम शक्तिशाली होंगे, बाहर के लोग हमारी पूजा करेंगे तब हम पूज्य <clears throat> बाहर के लोग हमारी पूजा करेंगे तब हम पूज्य होंगे, बाहर के लोग कहेंगे तब हम सामर्थ्यवान होंगे, जब तक ऐसी समझ बनी है तब तक ऐसे समझो कि एक छोटा सा बच्चा मेले में चल रहा है, एक छोटा बच्चा मेले में घूमने निकला है, ऐसे समझो। एक छोटे बच्चे को मेले की कितनी समझ होगी? नहीं होगी ना, बहुत समझ नहीं होगी। वो तो हर चीज को आश्चर्यचकित होकर के देखेगा।
तो हम अपने जीवन को समझ से परिपूर्ण करें, ना कि देखा देखी बातों से, देखा देखी चीज़ों से, उससे कुछ नहीं होना है। एक भिखारी भी सुबह जब चलता है तो नंगी झोली लेके चलता है और जब शाम तक आता है तो उसकी झोली भी भरी होती है, लेकिन रहेगा वो भिखारी ही। और एक बादशाह सुबह निकलता है और शाम को आता है और बहुत दे करके आता है, जनता के बीच में जाता है तो दे करके जा आएगा, लेकिन बादशाह है। क्या चीज है उसे भिखारी बनाती है और क्या चीज है उसे बादशाह बनाता है? औरंगजेब का छोटा भाई था दारा शिकोह। दारा शिकोह बहुत इंटेलेक्चुअल आदमी था, सकारात्मक था, कट्टर नहीं था। शाहजहां चाहता था कि मेरे बाद यही बादशाह बने हिंदुस्तान का, लेकिन औरंगजेब छोटी उम्र से सेनापति बन गया था, तो युद्ध में निपुण था। तो जब बाप बूढ़ा हो गया तो औरंगजेब दक्षिण से वहां का सूबेदार था, अपनी सेना लेकर के आगरा आया और अपने भाई को हरा दिया। एक कसाई किसी विद्वान से लड़ जाए तो कौन जीतेगा? तो वैसे ही हाल हुआ, औरंगजेब लड़ गया, भाई को पकड़ लिया, पूरी पूरी दिल्ली रो दी। उसके बड़े समर्थक थे लोग। तो दिल्ली की सड़कों पर उसने एक नंगे हाथी पर एक हौदा, हौदा मतलब लकड़ी का एक काठी जिस पे उसको बैठा दिया गया, हाथी पर, नंगे हाथी पर बैठा दिया गया और जनता के बीच में छोड़ दिया। देख लें दिल्ली वाले, तुम्हारा बादशाह होने वाला, उसके मैंने क्या हाल किए हैं और तुम लोगों का भी यही हाल होगा। उसके पास कुछ नहीं था। तो रास्ते में एक फकीर मिल गया जिसको दारा शिकोह दिया करता था। तो फकीर किनारे से हाथ हिलाया, हुजूर आज कुछ मिलेगा। दारा के पास कुछ नहीं था, वो तो हारा हुआ था, उसके शरीर में घाव थे, एक शॉल ओढ़ रखा था उसने।
तो उसने हाथी से बैठे बैठे अपने शॉल को उतार करके फकीर को फेंक दिया। एकदम नंगा हो गया वो, कुछ ना था उसके पास। उसकी जयकार होने लगी। थोड़ी सी चीज दिया, जयकार होने लगी। औरंगजेब ने उसको वापस बुलवाया, गला कटवा दिया। और वो पिता को जेल में रखा था, थाल ले जा करके उस पर कपड़े से ढक करके कहा, देखो तुम्हारे लिए कुछ इनाम लाए हैं। कपड़ा हटाया, देखा दारा शिकोह का सिर, उसका सबसे प्यारा। जीवन नम्रता और कोमलता में ही खिलता है, ये तो सच है, कठोर होने में नहीं। हमारा जो एटीट्यूड है, जो हमारा तरीका है, वो हमें राजा बनाता है या कि हमें भिखारी बनाता है। मैं अपने लिए भी यही सोचता हूँ कि जीवन के अंत में आते आते एक भिखारी की तरह मरूंगा या एक शांत, इसे कुछ ना चाहिए उस तरीके से जीऊंगा। कुछ थोड़ी सी बातें, थोड़ा सा निवेदन प्रस्तुत किया, अपनी बात को मैं यहीं पर विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
की जय। संत श्री देवेंद्र साहेब जी के बहुत ही सुंदर विचार श्रवण कर रहे थे। आगे निवेदन है संत श्री वीरेंद्र साहेब जी से, आप आएं और आप अपने कल्याणकारी विचारों से हम लोगों को लाभान्वित करें। साहेब बंदगी।
सदगुरु KABIR साहेब की जय। param pujya gurudev जी, अर्चनी वंदनी संत समाज, इस सभा में विराजमान सम्माननीय सत्संग प्रेमी सज्जनों, माताओं, अब तो कुआँ खोदने का जमाना नहीं रहा।
लेकिन जिन्होंने कुआं खोदा है अथवा देखा है तो एक दो फावड़े मिट्टी निकालने पर हमको पानी नहीं मिलता है। अनगिनत फावड़े मारते हैं और तब तक मारते रहते हैं जब तक पानी का स्रोत नहीं मिल जाता। जब स्रोत मिल जाता है तब कुआं खोदने का लक्ष्य समाप्त हो जाता है। अभी संत श्री देवेंद्र साहब कह रहे थे कि सद्गुण जो होता है अथवा समझ जो उत्पन्न होती है वो कैसे अपने से उत्पन्न होती है। जैसे हमने कुआं में पानी का स्रोत खोद कर लाया, उससे पहले देखें तो न जाने कितनी, कितने ट्रक मिट्टी हम खोद कर बहा दिए। ये क्या है? हमारे जीवन में अवगुण है, ये दोष हैं, कमियां हैं। इनको निकालने के बाद हमारे जीवन में एक समझ उत्पन्न होती है और उसी समझ के आधार पर यदि जीवन जिया जाए तो सचमुच में जीवन का उद्देश्य पूरा होता है। कोई भी चीज़ अच्छी और बुरी नहीं होती है, उसका सदुपयोग करना, उसे अच्छा बनाना है, उसका दुरुपयोग करना, उसको गलत बनाना है। तो जीवन में हम कुछ भी अच्छाई अर्जित करते हैं तो उससे ऊपर हमें जो कमियां हैं, बुराइयां हैं, उनको खोद कर निकालना पड़ता है।
कहने का मतलब यह है, अच्छाइयाँ बुराइयों के नीचे दबी होती हैं, खूबियाँ कमियों के नीचे दबी होती हैं। जैसे पानी, पानी मिट्टी, रेत, कंकड़ और पत्थरों से ढका हुआ होता है। यदि कुआँ खोदने पर पानी मिलता है तो उससे पहले मिट्टी खोद कर बहाते हैं, पत्थर निकलता है उसको भी तोड़ते हैं, तब पानी का स्रोत मिलता है। इसी प्रकार हमारे जीवन में जो समझ उत्पन्न होती है उसके मूल में है हमारी मेहनत। जो जितनी मेहनत करता है उसी ढंग से वो आगे समझ के लिए बढ़ता है, और जो मेहनत नहीं करता है उसके जीवन में समझ उत्पन्न नहीं होती है। जैसे एक ही घर में कोई वृद्ध हो, उसका शरीर छूट गया, उसी घर में कोई महिला गर्भवती हो, जैसे उसका वृद्ध का शरीर छूटा है वैसे उनके यहाँ बच्चा आ गया। शरीर छूटना और बच्चा पैदा होना, ये दोनों क्या है? घटना है। और उन घटनाओं को किस प्रकार से हम लेते हैं? कुछ लोग रोएंगे कि दादा का शरीर छूट गया, पिता का शरीर छूट गया। कुछ लोग आनंदित होंगे, हमारे घर में एक नया मेहमान आया है। लेकिन जो समझदार होगा, समझदार वहां पर स्थित होता है जहां पर वो देखता है कि केवल एक घटना है, उसमें ज्यादा आंदोलित नहीं होता है। और जब आंदोलित नहीं होता है तो सुखी दुखी होने की कोई बात ही नहीं है। हाँ, हमारे जीवन में अच्छी बुद्धि प्राप्त करनी है तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है अच्छे लोगों की संगति करना, क्योंकि संग के आधार पर आदमी बनता और बिगड़ता है। तभी हम कहते हैं कि देखो भाई, ये तुम्हारा बेटा जो है अच्छे लोगों के साथ में नहीं घूमता है। हर माँ बाप को चिंता होती है कि मेरा बेटा बाहर पढ़ रहा है, न जाने कैसे कैसे लड़कों के साथ में होगा, इस बात की चिंता होती है। बेटा अच्छा निकल गया तब समझता है नहीं नहीं, बेटा जो है अच्छे लोगों की संगति में था। और बेटा कहीं बहुत ज़्यादा चलायमान हो गया तब उसे दुख होता है कि नहीं, बेटा जो है अच्छे लोगों की संगत में नहीं रहा है, इसलिए बिगड़ गया। तो हमें सदैव अच्छे लोगों की संगति करते रहने की ज़रूरत है। इससे क्या है, अच्छी जानकारी मिलती रहेगी और हम में जो बुराइयां हैं अच्छे लोग इंगित करते रहेंगे तो समय से उनका निष्कासन भी होता रहेगा। और इस प्रकार धीरे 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 वो एक अच्छा समझदार आदमी हो जाएगा। वो समझ जाएगा क्या बुराई है, क्या अच्छाई है। अच्छी घटना घटती है तो भी उसमें कोई ज़्यादा वो उसको प्रसन्नता की अनुभूति नहीं करनी पड़ेगी, और कोई बुरी घटना घटती है तो भी समझ जाएगा ये घटना ठीक नहीं है, माने इससे हमको बचना चाहिए। तो जीवन में ये बहुत बड़ी बात होती है कि हम समझदार बने, क्योंकि कहा गया है जो समझदार, प्रश्न होता है कि दुनिया में कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो सुखी है, संतुष्ट है, उसके लिए एक उत्तर है जो समझदार है, और दूसरा उत्तर नहीं है। समझदार आदमी कहीं भी रहेगा, उसके पास अच्छी समझ है चीजों को देखने के लिए, तो उस समझ के आधार पर अपने को बिल्कुल वो बचा कर रखेगा, समझेगा कि हाँ ऐसा होना था, होता है ऐसा। किसी ने गाली दी तो भी समझ जाता है कि संसार में बहुत लोग हैं जो प्रशंसा भी करते हैं, गाली भी देते हैं, इन दोनों से वो लापरवाह रहता है।
अमीर दोनों से लापरवाह हो गया तो प्रशंसा करने वाले के प्रति कोई राग ही नहीं है उसके लिए। इसी प्रकार से गाली देने वाले के प्रति उनके मन में कोई द्वेष नहीं है, यानी उसको एक किनारा मिल गया, ऐसा किनारा कि राग भी उसको प्रभावित नहीं कर पाया, उसकी बड़ाई करने वाले भी रहे हैं और उसको गाली देने वाले भी रहे हैं, लेकिन दोनों के बीच में वो तटस्थ है। तुम लोग अपना काम करो, कर रहे हैं, ये भी अपना काम कर रहा है। इसका काम क्या है? देखने का। ये समझ जब मिल जाती है तो किसी प्रकार का दुख हमको नहीं होता है। और जहां तक ये समझ नहीं है हमारे पास, तो हम क्या करेंगे? अनुकूल प्राणी पदार्थ हमारे लिए राग के कारण बनेंगे, राग के निमित्त बनेंगे, और प्रतिकूल प्राणी पदार्थ द्वेष के निमित्त बनेंगे। इस प्रकार हमारा जीवन राग और द्वेष में चिपका रहेगा, हम दुखी होते रहेंगे। तो हर इंसान के लिए ये बहुत जरूरी है कि वो समझदार बने। समझदार नहीं है इसीलिए तो दुनिया भर के लोग बाहर में ईश्वर पाने के लिए, खुदा पाने के लिए, गॉड पाने के लिए दौड़ते रहते हैं। समझदार हो जाएगा वो ये समझ जाएगा कि भाई इन सब की कल्पना करने वाला तो मनुष्य ही है, मैं ही हूं, मेरा कोई भाई है। समझ स्थिर हो गई, कहीं जाने की जरूरत नहीं। तो ऐसा समझदार वो कहीं भी रहेगा, किसी भी देश में हो, सब समय सुखी रहेगा। सदगुरु KABIR ने कहा है, समझे की गति एक है, जिन समझा सब ठौर, कहाँ ही KABIR ये बीच के बल कहीं और की और। सदगुरु KABIR कहते हैं संसार में जितने भी समझदार व्यक्ति हैं उनकी गति, पहुंच, उनकी स्थिति एक समान है। ये जो बीच में होते हैं, जो समझदार नहीं होते हैं, वे ही कुछ का कुछ कहा करते हैं।
और लोग जो हैं उनकी बातों में आ जाया करते हैं, वे भी बन वैसा बन जाया करते हैं, इसीलिए सुखी दुखी होते रहते हैं। हमको कुछ भी पाना नहीं है, आप अपने लिए महत्वपूर्ण चीज हैं, हम अपने लिए महत्वपूर्ण चीज हैं, हमारे पास सब कुछ है, बशर्ते इसको समझदारी पूर्वक देखने और समझने की जरूरत है। हमारा और आपका जीवन किसी ईश्वर परमात्मा को पाने के लिए नहीं है कि उधर हम बेकार में अपना समय भी बर्बाद करें, शक्ति भी बर्बाद करें। हमारा और आपका जो जीवन मिला है वो अपने आप को समझने के लिए है। हम अपने को समझने का तो प्रयास करते नहीं हैं, बाहर भागा करते हैं। बाहर क्या मिलेगा? वही है, विषय पदार्थ बाहर हैं, प्राणी पदार्थ मिलेंगे। तो हमें अपने लिए बाहर से कुछ भी पाना नहीं है, बशर्ते कि अपने को समझना है। इसीलिए हमारा इतना समय मिलता है हमको, किसी को 40 वर्ष का समय मिलता है, किसी को 50, किसी को 100। ये किस लिए मिलता है कि आज तक हमने अपने आप का अध्ययन नहीं किया। कितना समय होता है? बहुत समय होता है। और संसार के प्राणी पदार्थों का अध्ययन करते करते हमारा सब समय चला जाता है और हमें अध्ययन करने का जो अवसर आते हैं अपने आप के लिए, समय जा चुका होता है, खो चुका होता है। जैसे प्रकार से हारा हुआ जुआरी उसकी दशा होती है, वैसे ही हारे हुए जुआरी की तरह हमारी भी दशा होती है। तो हमारा जीवन बहुत मूल्यवान है, इसलिए अपने जीवन के मूल्य को समझते हुए अपने जीवन में जो हमें सुख शांति प्राप्त करना है अथवा अनुभव करना है, साहेब साहेब। इस बीच जो बाधक तत्व हैं, बाधक तत्व बाहर नहीं, बाधक तत्व हमारे अंदर, हमारे मन के विकार, हमारी नासमझी, ये है हमारे लिए बाधक तत्व। हर स्थिति में ये बाधक तत्व हमें अशांत करते रहते हैं। बस इन्हीं बाधक तत्वों को समझना है, समझ करके उन तत्वों को दरकिनार करना है। क्यों? इसलिए कि मुझे हर स्थिति में ये अशांत किया करते हैं, शांत बने रहने नहीं देते। जबकि मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है? जीवन में शांति। तो बाधक तत्व किनारे हो जाते हैं, हम अपने आप में होते हैं। इसलिए हर इंसान को समझदार बनने की आवश्यकता है, और जब तक वो समझदार नहीं बनेगा, चाहे कितना भी पढ़ा लिखा हो, धनी हो और कितना भी प्रसिद्ध क्यों ना हो, वो सुखी नहीं हो सकता। तो आप सबके बीच मैंने कुछ देर कुछ कहने का प्रयास किया, यहीं पर अपनी वाणी में विराम देता हूँ। प्रेम से बोलिए सदगुरु KABIR साहेब की जय।
जय। अभी हम संत श्री वीरेंद्र साहेब जी द्वारा बहुत ही सुंदर विचार श्रवण कर रहे थे। हमारे जीवन के लिए बहुत ही एक से सद्गुण पर हमें चलना है। सद्गुण क्या है, जीवन हमारा सुखद कैसे हो, बहुत ही अच्छा विचार रहा। अब param pujya gurudev जी से नम्र निवेदन है, आप अपने कल्याणकारी विचारों से हम लोगों को कृतार्थ करने की कृपा करेंगे।
हम्म। जो कुछ हम पढ़ते गुनते हैं, कहते सुनते हैं, ज्ञान विवेक वैराग संयम साधना की बातें, उन सब की चरितार्थता किसमें होगी? कैसे समझा जाए कि धर्म ज्ञान या भक्ति सब हमारे जीवन में उतर रहे हैं? क्योंकि कहना सुनना में तो सरलता रहती है, अच्छा लगता है, और सुनने से ज़्यादा कहने में और अच्छा लगता है आदमी को। हमारा अहम पुष्ट होता है कि हम बड़े ज्ञानी हैं, बहुत लोगों को प्रभावित कर लेते हैं। लेकिन हमारे अपने लिए आवश्यक क्या है, कहना चाहिए कल्याण के लिए सहयोगी क्या है। जितने सद्गुण हैं उन सबकी आवश्यकता है। अमुक की आवश्यकता है, अमुक की आवश्यकता नहीं, ऐसा नहीं कह सकते। सबकी आवश्यकता है, लेकिन सभी सद्गुणों के साथ साथ सहनशीलता की महती आवश्यकता है। सहनशीलता का एक सामान्य अर्थ जो हम सब जानते हैं, दुख, विपत्ति, निंदा, अपमान, घाटा, मतलब जितनी भी प्रकार की प्रतिकूलताएं हैं, उन प्रतिकूलताओं के आने पर विचलित न होना, स्थिर, शांत, संतुलित रहना, प्रतिक्रिया की भावना मन में न होना, ये सहनशीलता है, इसकी आवश्यकता है। लेकिन ये बाहर करें, भीतर के लिए भी सहनशीलता आवश्यकता की आवश्यकता है। जब बाहर से कुछ प्रतिकूलता आती है, चाहे वो किसी मनुष्य के द्वारा हो या प्राणी द्वारा हो या प्रकृति घटना के द्वारा हो, तब या तो हम रोते हैं, विलाप करते हैं, या प्रतिक्रिया में पड़कर बदला लेने की भावना रखते हैं, और ये दोनों हमारी कमजोरी हो जाती। जितनी कमजोरी हमारे भीतर रहेगी उतना हम विचलित होंगे, दुखी होंगे। ये रोना क्या है? अंदर की कमजोरी ही है। गाली गलौज देना, क्रो-, क्रोध करना, बदला लेने की भावना रखना अंदर की कमजोरी ही है। स्वामी शंकराचार्य ने जो कहा है वो बाहर के लिए है कि सहनम सर्वदुःखानाम अप्रतिकार पूर्वकम चिंता विलाप रहितम सा तितिक्षा निगेद्यते। तितिक्षा का मतलब सहनशीलता, सभी प्रकार के दुखों को सहन करना। कैसे? अप्रतिकार पूर्वकम, प्रतिक्रिया की भावना से, बदला लेने की भावना से रहित होकर। अब बदला कहाँ लिया जाता है? खासकर मनुष्यों द्वारा प्राप्त प्रतिकूलता में। मच्छर काट दिया तो क्या बदला लोगे मच्छर उससे? कुत्ते ने काट दिया, किसी कीड़े ने काट दिया, क्या बदला लोगे? मनुष्यों से बदला लेने की भावना होती है, चाहे वो मुकदमा लड़ करके हो, चाहे मार करके हो, या किसी पंचायत के लिए हो, हो, जैसे भी हो। लेकिन स्वामी जी कहते हैं बदला लेने की भावना ना हो मन में। बाहर तो बदला लेना नहीं है, मन में बदला लेने की भावना ही ना उठे।
और चिंता ना हो, विलाप ना हो। प्राकृतिक घटना में चिंता विलाप है, इससे ना हो, ये तितिक्षा है। और इसकी आवश्यकता है, महती आवश्यकता है जीवन भर। कोई निंदा करेगा, कोई अपमान करेगा, कोई गाली देगा, कोई मिथ्या दोषारोपण करेगा, सब कुछ होगा। और ये सबको लेकर हम विचलित होते रहे, प्रतिक्रिया में पड़ते रहे तो कुछ नहीं कर पाएंगे। फिर तो जो हम जानते, कहते, सुनते हैं, एक वाक विलास बन करके रह जाता है। भीतर सहनशीलता क्या है? सहनशीलता के लिए आवश्यकता है धैर्य की। जिस किसी के पास भी हो, चाहे जिसको हो, साधु गृहस्थ सब मनुष्य ही है, गुरु शिष्य सब मनुष्य ही तो है। जिस किसी के पास धैर्य नहीं होगा वो सहनशील नहीं बन पाएगा। जहां उतावलापना है, उतावलापना में तो तुरंत प्रतिक्रिया की भावना होती है, और धैर्य उतावलापना के बिल्कुल विपरीत है। तो सहनशीलता की आवश्यकता, सहनशीलता तभी सफल होगी जब हमारे पास धैर्य होगा। धैर्य मतलब ये भी होता है भाई कि प्रतीक्षा करना, ऐसे प्रतीक्षा की भी आवश्यकता है। साहब ने जो कहा है कि धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ हो, माली सींचे सौ घड़ा ऋतु आए फल होए। KABIR धीरज के धरे हाथी मन भर खाए, एक टुका के कारण स्वान घरों घर जाए। ये बाहर धैर्य की बात है। प्रतीक्षा करना, इंतजार करना, इसको हम सहनशीलता नहीं कह सकते। लेकिन धैर्य, वास्तविक धैर्य क्या है जिसे हम सहनशीलता की संज्ञा दे सकते हैं। धैर्य की परिभाषा दी गई है, अनेक प्रकार की परिभाषाएं हैं। धैर्य की परिभाषा दी गई है, जिह्वापस्थो धृति, जिह्वापस जयो धृति, जिह्वापस जयो धृति।
जिह्वा और जननेंद्रिय, इन दोनों पर विजय प्राप्त करना धैर्य है और यही वास्तविक सहनशीलता है। और दोनों में आदमी गड़बड़ाता है, न जिह्वा पर संयम न जननेंद्रिय पर संयम, और सारी समस्याएं इन इन्हीं दोनों के असंयम के कारण है। जिह्वा और जननेंद्रिय पर संयम है तो समस्या ही नहीं पैदा होगी, न बाहर न भीतर। पहली बात है जिह्वा, जिह्वा पर जय। जय मतलब यहाँ पर संयम, विजय प्राप्त करना का मतलब क्या है? संयम रखना, इन पर, इन पर नियंत्रण रखना। और जिह्वा दो काम करती है, ज्ञानेंद्रिय भी है, कर्मेंद्रिय भी है। ज्ञानेंद्रिय में जब जिह्वा ज्ञानेंद्रिय का काम करती है तो स्वाद ग्रहण करती है, जिह्वा कर्मेंद्रिय का काम करती है तो बोलती है। तो आदमी का तो स्वाद पर ही नियंत्रण नहीं है। बड़े बड़े ज्ञानी हैं। एक महात्मा बहुत पहले, बस हम लोग नए नए आए थे उस समय, और उस समय उनकी उम्र सत्तर पचहत्तर साल की रही होगी, कम से कम पचहत्तर साल से कम तो नहीं रही होगी। त्यागी थे, बैरागी थे, अच्छे एकांत सेवी भी थे, आश्रम में रहते थे। अब उम्र बढ़ने पर तो स्वाभाविक है, तो कहते साहब भूख नहीं लगती है साहब, पेट साफ नहीं होता है, ये उनके बराबर शिकायत रहती थी। और जैसे आश्रम में रहते थे, जैसे हमारे यहाँ भी रोटी बनती है, उसे डेढ़ ही दुगनी रोटी बनती थी। महात्मा शिकायत है साहब भूख नहीं रहती है, और ज़्यादा नहीं बारह पंद्रह रोटी खाते थे। और कहते थे साहब भूख नहीं लगती है। तो वो एकांत में रहना स्वाध्याय करना अलग है। कहते साहब खाने बैठता हूँ तो रोक नहीं पाता अपने आप को, कहाँ जीवा पर संयम है। तो जिह्वा खाते समय धीरज रखना एक भक्त थे, वे कहा करते थे समय समय से, कौन आदमी साधक और ज्ञानी है और कौन आदमी इसके विपरीत है, इसकी तो बहुत पहचान हो सकती है कि अनेक कर्मों से। लेकिन इसे पहचानना है तो उसको खाते समय देखो कि वो कैसे खा रहा है, हबक कर खा रहा है, स्वाद लेकर के धीरे के धीरे से खा रहा है। यदि संयमित खा रहा है, आहिस्ता से धीरे पूर्वक खा रहा है, समझना कि वो ज्ञानी और साधक है। तो बात यहाँ जिह्वोपस्थ जय धृति, जिह्वा पर संयम, स्वाद पर संयम। और खाना जीवन भर है, स्वाद तो वैसे हर वस्तु में स्वाद है, और जिह्वा से हम बोलते भी हैं, बोलने पर भी असंयम है। समय के अनुकूल बोलना, उचित बात बोलना, उचित मात्रा में बोलना, इन पर ध्यान कहाँ रख पाता है आदमी? हम स्वयं ध्यान कहाँ रख पाते हैं? सोचने की आवश्यकता है। कितना हमारे खाने पर संयम है और कितना हमारा बोलने पर संयम है। खाने पर और, और बोलने पर संयम है, पूरा नियंत्रण, ये वास्तविक सहनशीलता है भीतर के लिए। बाहर सहन सहनशील तो हो जाता है आदमी, मजबूरी है, कई बार मजबूरी होती है, आदमी कमजोरी होती है, ज्ञान भी रहता है, लेकिन खाने और बोलने पर, बोलने पर भी संयम है, तो खाने पर संयम नहीं, खाने पर संयम, बोलने पर संयम नहीं। तो खाने पर और बोलने पर पूरा नियंत्रण हो जाना इस सही संयम सहनशीलता है। और इसी सहनशीलता से आत्मविजय होगी, इसी सहनशीलता से दुखों से हम ब-, से बच सकते हैं, बहुत सारे दुखों से बच सकते हैं। और धैर्य, धृति, जननेंद्रिय पर संयम, काम वासना पर संयम। जननेंद्रिय मतलब काम वासना ही नहीं है, इच्छा, वासना, तृष्णा, इन पर संयम। और इन पर संयम कहाँ है आदमी को?
काम वासना के मूल के कारण कितनी कितनी समस्याएं दुनिया में पैदा हो रही है। और मन में जो इच्छा तृष्णा है, बड़ी सी बड़ी वस्तु को देख करके मन में लोभ उत्पन्न ना हो, उसके लिए मन चलायमान ना हो, उसके लिए इच्छा ना हो, ये सहनशीलता हमारे काम आएगी। और ये सहनशीलता समझ में नहीं आती है, क्योंकि ये किसी ने हमें गाली दी, हमारी निंदा कर दी, हमारे सामने ही अपमान कर दिया, चीज बिगाड़ दिया, वहां हम सोचते हैं कि यदि मैं इसे बदला लेने को रखूंगा तो मेरे समाज में बेइज्जती हो जाएगी, लोग क्या कहेंगे, साधु होकर ऐसा कह रहे हैं। मौन रहूंगा मैं, शांत रहूंगा तो लोग समझेंगे हाँ बाबा बड़े सहनशील हैं, बाबा बड़े शांत हैं, त्यागी हैं। वहां तो एक प्रतिष्ठा की भावना आ जाती है, क्योंकि वो, वो जो हमारी सहनशीलता है, क्योंकि हमें गाली दी लोगों ने, अपमान किया, निंदा किया, और सब बीच में हम बिल्कुल मौन शांत बैठे हैं, तो हमारी सामाजिक प्रतिष्ठा होगी, लोग वाह वाह कहेंगे। और कई बार इस सहनशीलता के मूल में ये प्रतिष्ठा की कामना रह जाती है। चलो ये भी अच्छा ही है, लेकिन बड़ी सी बड़ी वस्तु को देखकर, मूल्यवान से मूल्यवान वस्तु को देख करके मन में कोई इच्छा तृष्णा नहीं जगी, इसे तो लोग जानेंगे नहीं ना, इच्छा उठ रही है कि नहीं उठ रही है कौन जानेगा। इससे हमारी क्या सामाजिक प्रतिष्ठा होगी। सुंदरी से सुंदरी युवती को देखकर किसी युवक के पुरुष के मन में, सुंदर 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 पुरुष को देखकर किसी युवती के मन में कोई मोह वासना का उदय नहीं हुआ, इसे कोई, इसे कोई देख तो नहीं पाएगा। लेकिन यही सहनशीलता हमारे काम आएगी। और इस पर सहनशीलता नहीं, चीज़ों को देखकर हमारा मन ललचाता रहता है। स्थूल काम क्रिया से हम बचे हुए हैं, लेकिन मन में काम की वासना आती रहती है। किसी युवती को, युवक को देखकर मन चलायमान होता रहता है। तो फिर ज्ञान कहाँ है, फिर धर्म कहाँ है, हमारे फिर साधना कहाँ है?
मन में जब चंचलता उत्पन्न हो रही है, विकार उत्पन्न हो रहा है, तो फिर ना वहाँ ज्ञान है, ना विवेक है, ना साधना है, ना कुछ भी तो नहीं है। तो जो हम पढ़ते लिखते हैं उसका उसकी चरितार्थता किसमें है? कोई जाने या ना जाने, लेकिन हम तो जान रहे हैं ना। बाहर मैंने कहा था बाहरी सहनशीलता का तो लोग देखते हैं, जानते हैं, उसमें हमारी सामाजिक प्रतिष्ठा होती है, सम्मान होता है, प्रसन्नता होती है, लेकिन भीतर मन चलायमान बिल्कुल नहीं हो रहा है, ये तो हम ही जान पाते हैं। और चला ये चलायमान न होना ये पूरी आत्मविजय है, यही असली सहनशीलता है। इसलिए ये जो कहा गया है कि हम वो नहीं होते जो हम समाज सबके बीच समाज में दिखते हैं, किंतु हम वह होते हैं जो हम बिल्कुल अकेले में होते हुए हैं और उस समय जो हमारी क्रिया होती है वही हमारा वास्तविक रूप होता है। क्योंकि कोई हमें नहीं देख पा रहा है, अब बिल्कुल अकेले हैं और हम निर्भय हैं कि यहाँ मैं जो भी करूँगा मुझे कोई देखेगा नहीं, उल्टा सीधा जो भी करूं, बदनामी का डर ही नहीं है। जब बदनामी का डर खत्म हो गया है जहां पर, उस बदनामी के डर का डर जहां खत्म हो चुका है, उस समय हम जो काम करेंगे वो हमारा असली रूप होगा। अब बदनामी का डर जहां खत्म हो चुका है, अब प्रलोभन के तमाम साधन उपलब्ध हैं, तो उस प्रलोभन साधनों के बीच में मन का स्थिर रह जाना, चंचल न होना, ये हमारी वास्तविक सहनशीलता होगी। और यही हमें सहनशीलता हमें हमारे कल्याण का में सहयोगी बनेगी।
बदनामी के डर से सहनशील बन गए हैं, बदनामी के डर से हमने अपने मन इंद्रियों को रोक रखा है। ये सहनशीलता नहीं है, धीरज नहीं है, ये ज्ञान या वैराग्य नहीं है, ये मजबूरी है, डर है, भय है। अपमानित होने का भय तो है ही, दंडित होने का भी भय है। मानता हूं मैं कि अपमानित और दंडित होने के भय से भी आदमी यदि गलत काम से रुका रहता है तो अच्छा है, लेकिन ये मजबूरी है ना, आत्मविजय तो नहीं है, इसे हम धीरज या सहनशीलता तो नहीं कह सकते। इससे हमारा कल्याण भी नहीं होगा, क्योंकि वो मजबूरी बस किया जा रहा है, वहाँ मन पर तो कोई संयम है ही नहीं। बाहरी सारा नियंत्रण जहाँ खत्म है, कुछ भी करने की पूरी छूट जहाँ है, और इंद्रियों को उत्तेजित करने वाले प्रलोभन के विषय जहाँ पर है, वहां पर मन, इंद्रियां तो इंद्रियां, मन में भी उन वस्तुओं को देख करके लोभ, लालच, इच्छा या हलचल उत्पन्न ना हो, ये धैर्य है, यही सहनशीलता है, यही हमारे ज्ञान विवेक वैराग्य की कसौटी है। इसी कसौटी में हमें अपने आप को कसना होगा, और कसना होगा जिससे इसको आप मजबूरी समझ लें या इसको एक आवश्यकता समझ लें, साधन समझ लें। इसके बिना पूरा कल्याण संभव ही नहीं है। और चूंकि वो बात ऐसी मैंने कहा था कि हमारे मन की जो दशा है उसे कोई दूसरा समझ तो सकता नहीं है, वो देखने की चीज ही नहीं है। तो मन तो चलायमान होता रहता है। तो धृति ने कहा था कि सहनशीलता बिना धैर्य के संभव नहीं है, और धैर्य जिह्वापस्थो जयो धृति, जिह्वा और उपस्थ, इन दोनों पर पूर्ण विजय, पूर्ण नियंत्रण, यही सहनशीलता है। और ये सहनशीलता, इसी को आप वैराग कह सकते हो।
क्योंकि राग का त्याग है, जरा भी मन में राग होगा तो उद्वेग आएगा मन में। उद्वेग मोह का भी हो सकता है, उद्वेग बैर का भी हो सकता है, उद्वेग क्रोध का भी हो सकता है, लोभ का भी हो सकता है, क्योंकि राग है। राग मात्र का त्याग धैर्य है और राग मात्र का त्याग सहनशीलता है और ये राग का त्याग ही वैराग्य है। धैर्य, सहनशीलता, वैराग्य ये अलग-अलग सद्गुण हैं, सबका अलग-अलग अलग परिभाषा दी जाती है। लेकिन बिना सहनशीलता के ना वैराग रुकेगा और बिना धैर्य के सहनशीलता नहीं रुकेगी, टिकेगी। तो इस अर्थ में हम कह सकते हैं धैर्य, सहनशीलता और वैराग एक ही बात है। वैराग क्या है? वासना का त्याग। यही तो धैर्य बताया जा रहा है। अब देखना ही हमको यह है, कितने दिन से सुनते गुनते आ रहे हैं, पढ़ते लिखते आ रहे हैं, कहते आ रहे हैं, बहुत बारीकी से हम किसी चीज पर विश्लेषण कर लेते हैं। सहनशीलता का विकास कितना हुआ है? साहब सदगुरु ने जो कहा है, जैसी कहे करे जो तैसी राग द्वेष निर्वार। राग द्वेष का निर्वार क्या है? बिना सहनशीलता के राग द्वेष का निर्वार हो सकता है? बिना धैर्य के राग द्वेष का निर्वार हो सकता है? सहनशीलता का विकास करना ये हमारे भक्ति, ज्ञान, धर्म की कसौटी है। पूर्ण सहनशीलता का विकास हो गया तो सारे सद्गुण अपने आप हो जाएंगे। अब तब फिर पूर्ण सहनशीलता का विकास ही मतलब पूर्ण आत्मविजय है। और जहां पूरा आत्मविजय है वहां कोई दुख ही नहीं रह गया, कोई बंधन ही नहीं रह गया, फिर तो जीते जी कल्याण का अनुभव कर सक-, किया जा सकता है। और ये इसको कोई दूसरा बताएगा नहीं, हमें ही अपने मन को देख करके साधना होगा। तो हम सहनशीलता का, धीरज का विकास करें और आत्म, जिह्वा और उपस्थ इन दोनों पर पूर्ण विजय नियंत्रण करने के लिए साधना करें। दोनों पर नियंत्रण है पूर्ण, तो फिर पूर्ण कल्याण में कोई बाधा नहीं है। बस।
बोलिए श्री सदगुरुदेव की जय।
अभी हम param pujya gurudev जी के कल्याणकारी विचारों से लाभ ले रहे थे। कार्यक्रम समापन की ओर है। समापन पूर्व एक भजन श्रवण करें। आइए आप लोगों के समक्ष मैं एक भजन रखता हूँ। मन ने की कर ले रे, दो दिन के मेहमान, मन ने की कर ले रे। कहाँ से आया कहाँ जाएगा, तन छोटे मन कहाँ रहेगा। कहाँ से आया कहाँ जाएगा, तन छोटे मन कहाँ रहेगा। आखिर तुमको कौन कहेगा, आखिर तुमको कौन कहेगा, गुरु बिना आत्म ज्ञान मन की कर ले रे। दो दिन के मेहमान मन की कर ले रे। भाई भतीजा कुटुंब कबीला, दो दिन का तन मन का मेला। भाई भतीजा कुटुंब कबीला, दो दिन का तन मन का मेला। अंत काल तो चला अकेला, अंत काल तो चला अकेला, तज माया मंडान मन्ने की कर ले रे। दो दिन के मेहमान मन्ने की कर ले रे। कौन है साहब साचा जाना, झूठा है यह सकल जहाना। कौन है साहब साचा जाना, झूठा है यह सकल जहाना। कहाँ मुकाम और कहाँ ठिकाना, कहाँ मुकाम और कहाँ ठिकाना, क्या बस्ती का नाम मन्ने की कर ले रे। दो दिन के मेहमान मन्ने की कर ले रे। रहट माल पन घट जो फिरता आता जाता भरता रीता। रहट माल पन घट जो फिरता आता जाता भरता रीता। युगन युगन तो मरता जीता, युगन युगन तो मरता जीता, मत करना अभिमान मन्ने की कर ले रे। दो दिन के मेहमान मन्ने की कर ले रे। हिल मिल रहना दे के खाना ने की बात सिखावत रहना। हिल मिल रहना दे के खाना ने की बात सिखावत रहना। कहत KABIR सुनो भाई साधो, कहत KABIR सुनो भाई साधो, जपना सदगुरु नाम मन्ने की कर ले रे। दो दिन के मेहमान मन्ने की कर ले रे। दो दिन के मेहमान मन्ने की कर ले रे। बोलिए सदगुरुदेव की जय। आज का यह शनिवारी सत्संग इसी भजन के साथ समाप्त होता है। आप सब समय निकाल करके आए, संतों की संगत की और bhajan pravachan से लाभ लिए, इसके लिए KABIR आश्रम की ओर से अनेक अनेक धन्यवाद। साहेब बंदगी।
सन्मुख पार की शीश भेंट धरि हाथ, वचन उचारो बंदगी सत्य प्रेम के साहेब।
बोलिए सदगुरुदेव की जय। संत समाज।